खबर टॉक के सदर इलाके से हैं जहां पक्का बंधाक शित्र के हाइवे पर एक ग्यात वाहन ने बाइक सवार मा बेथे को कुचल दिया हाद से में दोनों के दर्दनाक मौत हो गई जानकारी के अनुसार मेहगाओं निवासी राजिंद्र अपनी मा ज्रामकन्या के साथ खेट पर मवेशी का दूथ निकाल कर बाइक से घर लाट रहा था जहां रास्ते में हाइवे रोड चर्णते समय का ग्यात वाहन ने का तर्माटी हाद से में दोनों की मौके पर ही विर्तियों हो गई सुच्णा पर पहुंची पुलिस ने शव को मोचरी में रखवाया तो जहां शव कोस्मॉटम करवा कर परेजिनों को सौप दिया गया अभी तक उनके समस्या का कोई समधान नहीं हुआ है और इसी घबर पर अधिक जानकारे के लिए एवन संबादाता फिरोज उस्मानी फोन लाइन पर जुड़ रहा है हमार साथ जी फिरोज पूरा मामला विस्तार से बताएं अभी शोप पूसमार चल रहा है और इसी घास कब लेए तो इसी घूंसा और नहीं दूसरी और ग्राम जो ने आरूप लगाया कि इस तरीके तहां से पेलेबी हो चुकें क्योंकि जो हाईवे पे रास्ता जो ग्राम माति माते कुछते हैं तो उनके लिए कोई रास्ता बनावा नहीं नहीं है और चीज़े हाईवे पर जुड़ना पड़ता है जिसके जन्ते पिछले एक साल में एक करदें से अधिक मामोगे हो चुकी है जिसको लेकर फिराम में किरा अपरोश और करीबात परशातन से और जो हाईवे वाले रास्ता बनावाने के लिए मांगा चुके हैं उसके पाउजर भी इनकी ये समस्या नहीं चुनी जारी कि जि पेशा है जी जी फिरोश वाम जानकारी के लिए आपका बहुत धन्यवा प्रेटे एवन समबादाता फिरोश वानी है हमारे साथ ओनलाइन पर जुड़ोगे इस अबर पर अपडेट के लिए